इसी बीच देश में बढ़े कोरोना के संकट के बीच आज से दो दिनों की केंद्र और राज्यों की अहम बैठक शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंजाब, चंडीगढ़ समेत पहाड़ी और पूर्वोत्तर के राज्यों के साथ बैठक आज की और मुख्यमंत्रियों से संवाद में पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना वायरस से हुई किसी की भी मौत असहज करने वाली है। पीएम मोदी ने कहा कि भविष्य में जब कभी भारत की कोरोना की लड़ाई के खिलाफ इसका अध्ययन होगा तो ये दौर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दौरान हमने एक साथ मिलकर कार्य किया। आपको बता दें कि मुख्यमंत्रियों के साथ छठी बैठक में कई बातों पर मंथन होगा। सूत्रों के मुताबिक कोरोना की वजह से सबसे संक्रमित 20 जिलों पर इसका जोर होगा। जिले के हिसाब से बेड, टेस्टिंग किट और दूसरी मेडिकल सुविधाओं पर चर्चा भी होगी। कोरोना से प्रभावित छह राज्यों के बीच बेहतर तालमेल पर बातचीत होगी। इसी के साथ मानसून को देखते हुए तैयारियों की प्लानिंग की जाएगी।
भारत की कोरोना के खिलाफ लड़ाई का अध्ययन होगा तो ये दौर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दौरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का सर्वोत्तम उदाहरण प्रस्तुत किया। साथियों, जब कोरोना दुनिया के अनेक देशों में चर्चा का विषय भी नहीं बना था, तब भारत ने इससे निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिए थे। हमने एक एक भारतीय की जिंदगी को बचाने के लिए दिन रात मेहनत की है। बीते हफ्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतीय भाई बहन विदेश से अपने वतन वापस लौटे हैं। बीते हफ्तों में लाखों की संख्या में प्रवासी श्रमिक अपने अपने गांव पहुंचे हैं। रेल, रोड, एयर, सी सारे मार्ग करीब करीब अब खुल चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना संक्रमण उस जैसा विनाशकारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफत पैदा की है।